दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 6 मार्च की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और इटली के बीच दूसरा वाणिज्य दूतावास संवाद कहाँ हुआ है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाल ही में भारत के पहले स्वदेशी प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर की शुरुआत कहाँ हुई है? मेरे प्यारे दोस्तों, पहले क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा तमिलनाडु में, यानी कि A is the right answer. दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? मेरे प्यारे दोस्तों, दूस, दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अपना भारत, यानी कि B is the right answer. तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में मूडीज ने 2024 में भारत की वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर रहेगा 6.8%, यानी कि C is the right answer. Question number four है, हाल ही में किस राज्य की सिल्वर फिली, फिलिग्री को जीआई टैग मिला है? क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर रहेगा उड़ीसा की, यानी कि A is the right answer. Question number five है, हाल ही में फ्लिपकार्ट ने किस बैंक के साथ मिलकर डिजिटल भुगतान सेवा फ्लिपकार्ट यूपीआई लॉन्च किया है? दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव का सही उत्तर रहेगा एक्सिस बैंक के साथ, यानी कि C is the right answer. प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये में। इस PDF के अंदर आपको सभी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स मिल जाते हैं। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह मिलेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF को तुरंत ही प्राप्त कर सकते हैं। छठा क्वेश्चन है, हाल ही में बिम्स्टेक का पाँच दिवसीय संकाय विनिमय कार्यक्रम कहाँ शुरू हुआ है? दोस्तों, छठे क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा ढाका में, यानी कि B is the right answer. Question number सात है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने इंदिरा माँ आवास योजना शुरू करने की घोषणा की है?
सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा तेलंगाना, यानी कि B is the right answer. Question number eight है, हाल ही में स्पीड पेट्रोल के लिए बीपीसीएल ने किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? दोस्तों आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा नीरज चोपड़ा को, यानी कि C is the right answer. Question number nine है, हाल ही में दुनिया की पहली जेट सूट रेस का आयोजन कहाँ किया गया है? नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दुबई, यानी कि A is the right answer. Question number दस है, हाल ही में किसे महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2024 मिला है? सेशन आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। और मेरे प्यारे दोस्तों, ये वीडियो सुबह साढ़े छः बजे only top study YouTube channel पर रेगुलर आती है, तो आप इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा डॉक्टर प्रदीप महाजन, यानी कि B is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हाल ही में ब्रजेश मेहरोत मेहरोत्रा को किस राज्य का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है? मेरे प्यारे दोस्तों ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? बिहार, यानी कि C is the right answer. Question number बारह है, हाल ही में भारत और कौन सा देश डिजिटल पेमेंट कॉरिडोर का उद्घाटन करेगा? दोस्तों सही उत्तर रहेगा भारत और नेपाल, यानी कि बी यहाँ पर सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में ईसी ने एक चोकलिंगम को किस राज्य का मुख्य निर्वाचन अधिकारी नियुक्त किया है? मेरे प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही उत्तर रहेगा महाराष्ट्र, यानी कि C is the right answer. Question number fourteen है, North East India Film Festival 2024 का आयोजन किस राज्य में किया जा रहा है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर रहेगा मणिपुर, यानी कि B is the right answer. Question number fifteen है, हाल ही में पुरातत्ववेत्ता अरुण कुमार शर्मा का निधन हो गया, इन्हें किस वर्ष पद्मश्री प्रदान किया गया था?
क्वेश्चन नंबर 15 का सही उत्तर रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों 2017, यानी कि D is the right answer. Question number 16 है, bureau of energy efficiency BEE के राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2023 के अनुसार ऊर्जा के क्षेत्र में शीर्ष प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 16 का सही उत्तर रहेगा दोस्तों कर्नाटक, यानी कि A is the right answer. Question number 17 है, हाल ही में वीडियो गेम निर्माण के क्रांतिकारी परिवर्तन लाने के लिए किसने जीनी एआई लॉन्च किया? क्वेश्चन नंबर 17 का सही उत्तर रहेगा गूगल, यानी कि D is the right answer, यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 18 है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने आ, हज सुविधा ऐप लॉन्च किया? क्वेश्चन नंबर 18 का सही उत्तर रहेगा दोस्तों स्मृति ईरानी ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, हाल ही में कहाँ के रूपा तारकासी को जीआई टैग दिया गया? मेरे प्यारे दोस्तों 19वें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा उड़ीसा, यानी कि A is the right answer. Question number 20 है, हाल ही में मैक्सिकन ओपन खिताब 2024 किसने जीता? तो क्वेश्चन नंबर 20 का सही उत्तर रहेगा एलेक्स डी मिनोर, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों ये तो थे हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के पास अमेजन वर्षा वन में दुनिया का सबसे लंबा सांप खोजा गया है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। जो इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है। 5 सेकंड का समय मिलता है, जल्दी से आंसर बताइए इस क्वेश्चन का। मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा ध्वनि को चलने के लिए दोस्तों किसी माध्यम की जरूरत होती है, तो इसका सही आंसर रहेगा ठोस में, यानी कि A is the right answer.
देखिए, कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, पीएम मोदी ने कहां पर भारत के पहले स्वदेशी हाइड्रोजन फ्यूल सेल फेरी यानी कि नौका का उद्घाटन किया है? तो राइट आंसर रहेगा तमिलनाडु, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा only top study app download नहीं किया है, इसको Download करिए, 5 स्टार की रेटिंग करिएगा और यहाँ से आपको कहीं फ्री PDF मिल जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारी मास्टर PDF नहीं ली है तो मास्टर PDF जरूर ले लीजिए। मात्र एक सौ सत्तर रुपये की PDF है, जिसके अंदर आपको history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK all subject की PDF मिल जाती है। वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए, आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह मिलेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF को डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है, पसंद आया है तो लाइक शेयर करिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। और अगर आपको पेमेंट करने के बाद में PDF नहीं मिलता है तो हमें पेमेंट का स्क्रीनशॉट इस व्हाट्सअप नंबर पे भेज देना, आपको PDF व्हाट्सअप पर ही मिल जाएगी। Thank you so much, bye bye everyone, take care.